हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर आपकी जो सिक्स्थ क्लास की न्यू NCERT की english की बुक है ना Poorvi, उसकी जो यूनिट टू है उसका चैप्टर पढ़ेंगे the unlikely best friends. बच्चों अनलाइकली का मतलब होता है जो एक जैसे नहीं होते। बेस्ट फ्रेंड्स हम कहते हैं पक्के दोस्तों को। The unlikely best friends का मतलब हो गया ऐसे पक्के दोस्त जो एक जैसे नहीं है। तो चलिए हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Gajraj the elephant lived in the best booth of the royal stables. बच्चों बेस्ट का मतलब होता है सबसे अच्छा, लिव्ड का मतलब होता है रहता था। बूथ, तो बूथ हम किसे कहते हैं? तो बूथ हम कहते हैं एक रेक्टेंगुलर स्पेस को, मतलब एक ऐसी जगह जो किसकी शेप की है, जो रेक्टेंगल की शेप है, ठीक है। रॉयल का क्या मतलब हो गया? रॉयल का मतलब हो गया शाही। स्टेबल्स, स्टेबल्स हम कहाँ किसको कहते हैं बच्चों? तो जो एनिमल्स होते हैं ना, वो जिस जगह पे रहते हैं तो उस जगह को हम स्टेबल्स कहते हैं, ठीक है। तो अब गजराज कौन है? गजराज एक हाथी है जो कहाँ पे रहता था? तो देखिए शाही स्टेबल्स में जितने भी बूथ थे तो उन बूथ में से जो सबसे अच्छा बूथ था ना, तो गजराज वहां पे रहता था। The king was fond of Gajraj. तो फॉन्ड का मतलब होता है पसंद करना। तो अब जो राजा थे वो गजराज को बहुत ज्यादा पसंद करते थे। And he had ordered that the elephant should be well looked after. और उन्होंने क्या ऑर्डर करा था? उन्होंने ये ऑर्डर करा था कि एलिफेंट का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। तो बच्चों ऑर्डर का मतलब होता है आदेश देना। In spite of royal comforts Gajraj was sad because he had no friends. बच्चों in spite of royal comforts, तो देखिए गजराज क्या था, वो राजा का फेवरेट था, राजा उसको बहुत ज्यादा पसंद करते थे, है ना। तो गजराज को बहुत ज्यादा रॉयल चीजें मिलती थी, उसे आराम बहुत अच्छे से मिलता था, उसे अच्छी अच्छी खाने की चीजें मिलती थी, उसका खूब ख्याल रखा जाता था। लेकिन इन सब के बावजूद भी वो खुश नहीं था, वो सैड था। वो क्यों सैड था? वो इसलिए सैड था क्योंकि उसका कोई दोस्त ही नहीं था। The Mahout और elephant trainer was the only one he ever interacted with. तो बच्चों मेहट हम किसे कहते हैं? एलिफेंट ट्रेनर को कहते हैं, ओके। तो देखिए जैसे आपको पिक्चर में दिखाया गया है एक आदमी है ना, तो ये है एलिफेंट ट्रेनर। तो मेहट जो है वो सिर्फ एक ऐसा आदमी था या एक ऐसा इंसान था जिससे गजराज ने थोड़ी बहुत बातचीत करी हो कभी भी, ठीक है। The Mahout was a kind man who served Gajraj food and gave him a bath in the elephant pond daily. He was a good caretaker but not a friend. तो मेहट क्या था? वो एक काइंड मैन था, एक वो एक अच्छा आदमी था जो गजराज को क्या सर्व करता था? वो गजराज को खाना सर्व करता था और उसको क्या करता था? वो डेली जो एलिफेंट पॉन्ड था उसमें उसको नहलाता था। बाथ मतलब नहलाना, ठीक है।
He was a good caretaker. तो बच्चों केयर टेकर हम किसे कहते हैं? तो केयर टेकर हम उसे कहते हैं जो ख्याल रखता हो कि वो एक अच्छा ख्याल रखने वाला था, एक अच्छा केयर टेकर था, लेकिन वो फ्रेंड नहीं था, मतलब वो गजराज का दोस्त नहीं था। I wish I had a friend I can play with, thought Gajraj. अब गजराज ने ये सोचा कि मैं ये सोचता हूँ कि काश मेरे पास भी एक दोस्त होता जिसके साथ मैं खूब खेलता। One late evening a dog strayed into the stable. तो बच्चों स्ट्रेड का मतलब गलती से आ जाना। तो अब क्या हुआ कि एक देर शाम में एक जो डॉग था वो गलती से स्टेबल में आ गया। Gajraj could see that the visitor was tired and hungry. बच्चों विजिटर हम कहते हैं आने वाले को। तो गजराज ने ये देखा कि वो जो विजिटर है वो क्या है, वो बहुत ज्यादा थका हुआ है और उसको भूख लग रही है, वो भूखा है। टायर्ड मतलब थका हुआ, हंग्री मतलब भूख लगना। He pushed some of the food he was munching towards the dog. Munching का मतलब होता है च्यूइंग, मतलब चबाना। अब क्या करा कि वो जो थोड़ा खाना खा रहा था ना, जो जिस खाने को वो चबा रहा था, तो उसमें से थोड़ा सा खाना गजराज ने जो विजिटर था उसकी तरफ पुश करा। The visitor wagged his tail, looked up at the elephant to convey his thanks and then turned his full attention to the food in front of him. बच्चों वेग्ड का मतलब होता है moved from side to side, मतलब एक साइड से दूसरी साइड, मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ मूव करना है, ठीक है। अब जो विजिटर था, विजिटर कौन था? डॉग था। उसने अपनी टेल को, मतलब उसकी जो पूंछ थी उसको हिलाया और गजराज को सामने देखा, मतलब गजराज के सामने देखा और उसने क्या करा, वो अपना thanks जो था वो कन्वे करना चाह रहा था, मतलब वो एलिफेंट को thanks करना चाह रहा था। और फिर उसने क्या करा, उसके बाद उसने अपना पूरा ध्यान किसकी तरफ दे दिया, उसकी तरफ जो खाना था सामने जो खाना पड़ा था उसकी तरफ उसने अपना पूरा ध्यान दे दिया। तो बच्चों फुल अटेंशन मतलब पूरा ध्यान, ओके। फ्रंट मतलब सामने। As soon as he finished eating he fell asleep. अब जैसे ही उसने अपना खाना खत्म करा उसे क्या आ गई, उसे नींद आ गई, वो सो गया। तो बच्चों फिनिश मतलब खत्म करना, फेल अस्लीप मतलब सो जाना, एज सून मतलब जैसे ही करना, मतलब जैसे ही जल्दी से करना। The next morning the Mehut found the stray dog in the stable. अब क्या हुआ, नेक्स्ट मॉर्निंग जो अगली सुबह थी, तो मेहट ने क्या पाया, उसने स्ट्रे डॉग को कहाँ में पाया, स्टेबल में पाया। He did not mind the dog, और फिर उसे कोई फर्क नहीं पड़ा, मतलब वो मतलब उसने ये नहीं करा कि वो डॉग को स्टेबल में से निकाल दिया, उसने डॉग को रहने दिया। He also noticed that Gajraj seemed to like the company और उसने ये भी नोटिस करा, उसने ये भी ध्यान दिया कि गजराज को डॉग की कंपनी मतलब उसके साथ रहना उसको अच्छा लग रहा है। So he threw some crumbs to the dog. तो बच्चों क्रम्ब हम कहते हैं स्मॉल पीसेस ऑफ फूड, खाने के जो छोटे छोटे से टुकड़े होते हैं ना, पीसेस होते हैं, उनको हम क्रम्स कहते हैं। थ्रू मतलब फेंकना। अब उसने क्या करा मेहट ने, उसने डॉग की तरफ छोटे छोटे खाने के जो टुकड़े थे, जो क्रम्स थे, उनको फेंका। Which the animal accepted wagging his tail. तो एक्सेप्ट करना मतलब होता है किसी चीज को स्वीकार कर लेना। अब जब उसने मेहट ने डॉग की तरफ क्रम्स को फेंका था तो जो एनिमल था उसने जो फूड था, क्रम्स थे, उनको एक्सेप्ट कर लिया था और अपनी पूंछ को वो हिला रहा था। When the elephant went out for a bath the dog accompanied his friend. तो बच्चों अकम्पनीड का मतलब होता है वेंट विद समवन, मतलब किसी के साथ जाना या किसी का साथ देना। अब जो एलिफेंट था जब वो नहाने के लिए बाहर गया तो डॉग जो है वो भी उसके साथ गया। Plunging into the water the elephant gave himself a shower using his long trunk. अब देखिए प्लंजिंग का मतलब होता है जंप करना, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो एलिफेंट है वो पानी में जंप कर गया और फिर उसने क्या करा, उसकी जो लंबी सी सूंड थी, तो बच्चों ट्रंक हम कहते हैं सूंड को, तो उसकी जो लंबी सी सूंड थी, ट्रंक था, उसकी हेल्प से उसने क्या करा, उसने सबसे पहले उसने सूंड में पानी भरा और खुद को शावर दिया, मतलब खुद को नहलाया। एज द डॉग वॉच्ड, और डॉग उसको क्या कर रहा था, जब एलिफेंट ऐसा कर रहा था कि अपनी सूंड में पानी भर के वो खुद को नहला रहा था, तो डॉग उसको देख रहा था। The elephant took a trunk full of water and playfully splashed the water on his friend. तो बच्चों स्प्लैश्ड का मतलब थ्रू मतलब फेंकना। अब क्या हुआ कि एलिफेंट ने अपनी सूंड में पानी भर लिया और फिर उसने हंसी मजाक में खेल खेल में जो उसका दोस्त था ना उस पे उसने पानी को फेंक दिया। The dog yelped for he hated taking showers. The Mayhat laughed. तो बच्चों येल्प्ड का मतलब क्राई करना, मतलब रोना। अब जो डॉग था वो रोने लग गया, क्यों? क्योंकि उसको नहाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। और फिर ये सब देख के मेहट क्या कर रहा था, वो लाफ कर रहा था, वो हंस रहा था। On their way home the elephant picked up the dog with his trunk and placed him on his back. The dog was delighted to get a ride. अब जब वो घर वापस जा रहे थे, ऑन their way home मतलब जब वो अपने घर के रास्ते में थे, जब वो वापस जा रहे थे, तो एलिफेंट ने क्या करा था, एलिफेंट ने डॉग को अपनी सूंड की जो उसकी लंबी सी नाक थी ना, उसकी हेल्प से उसने क्या करा, उसको डॉग को पकड़ा और फिर अपनी पीठ पर बिठा लिया। तो बच्चे डिलाइट का मतलब होता है खुश हो जाना, ठीक है, हैप्पी। और जब उसने डॉग को बिठाया तो डॉग भी राइड करने के लिए, मतलब उसकी एलिफेंट की सवारी करने के लिए बहुत ज्यादा खुश हो गया। A farmer passing by saw the dog. अब देखिए एक किसान जो था जब वो जा रहा था, रास्ते में से गुजर रहा था, तो उसने डॉग को देखा। बंटी ही येल्ड। अब देखिए बंटी, तो डॉग का नाम क्या है? डॉग का नाम है बंटी। तो जो फार्मर है उसने चिल्लाया Bunty. The dog ran to him, और जो डॉग था वो उसकी तरफ भाग गया। The farmer hugged the dog and told the mehard that he was looking for his dog ever since he disappeared from his house. बच्चों डिसअपियर्ड का मतलब गायब हो जाना, ठीक है, खो जाना। वॉज नॉट सीन। ओके, अब क्या हुआ कि डॉग जब उसकी तरफ भागा तो फार्मर ने डॉग को हग करा, मतलब उसको अपने गले से लगाया और मेहट को ये बताया कि जब से उनके घर से उनका जो डॉग है वो गायब हुआ है तब से वो बंटी को ढूंढ रहे थे। He was glad he found him now. अब क्या हुआ, वो बहुत ग्लैड फील कर रहे हैं कि उन्होंने जो मतलब फार्मर है उन्होंने बंटी को ढूंढ लिया है, बंटी उन्हें मिल गया। The mehard had no objection to the farmer taking the dog home. अब देखिए ऑब्जेक्शन का मतलब आपत्ति या फिर ऐतराज। अब जो वो था मेहट था उसको इस बात पे कोई ऐतराज नहीं था कि जो फार्मर है वो डॉग को अपने साथ अपने घर लेके जाना चाहता है। The farmer tossed a rope round the neck of the dog saying come Bunty let's go home. अब जो किसान था उसने क्या करा, उसने डॉग की जो गर्दन थी उसके आसपास क्या बांधी, रस्सी से डॉग को बांध दिया और उससे कहा कि चलो बंटी अब हम घर चलते हैं। Only when the farmer pulled the rope did the dog realize that he was being taken away from his friend. Pull का मतलब होता है बच्चों खींचना, रियलाइज मतलब किसी चीज का एहसास होना और इंग्लिश में रियलाइज का मतलब होता है अंडरस्टैंड। अब क्या हुआ कि जब फार्मर ने डॉग को खींचा रस्सी से तो डॉग को इस चीज का एहसास हुआ कि वो अपने दोस्त से दूर जा रहा है। He yelped, the elephant winced, but neither the farmer nor the meherd noticed that the two friends were in tears. बच्चों मैंने आपको येल्प्ड का मतलब बताया था रोना, ठीक है। अब जो डॉग था वो उसको जब एहसास हुआ कि वो अपने फ्रेंड से दूर जा रहा है तो वो खूब रोया। द एलिफेंट विंस्ड, विंस्ड का मतलब होता है श्रंक बैक इन पेन और डिस्ट्रेस, मतलब कि दर्द की, देखिए दर्द की वजह से सिकुड़ जाना।
या फिर बहुत ज्यादा चिंता होना, ठीक है। अब जो एलिफेंट था वो अपने फ्रेंड से जब दूर हो रहा था तो जो उसको दुख था ना, तो उस दुख की वजह से वो सिकुड़ गया। लेकिन जो किसान था उसने इन दोनों पे कोई ध्यान नहीं दिया। मेहट ने भी इस चीज के ऊपर ध्यान नहीं दिया कि जो दो दोस्त हैं ये दोनों एक दूसरे से अलग हो रहे हैं और इनकी आंखों में आंसू हैं। तो बच्चों टीयर्स का मतलब होता है आंसू। The next day at lunch time the Mehhat served Gajraj his favourite food. अब देखिए नेक्स्ट डे, अगले दिन जब लंच का टाइम था तो मेहट ने क्या दिया था, तो मेहट ने गजराज को उसका मनपसंद खाना दिया था खाने के लिए। When the Mehhat came back after finishing his other chores, he was surprised to see that the food had remained untouched. तो देखिए बच्चों, कोर्स हम कहते हैं डेली ड्यूटीज को, मतलब हमारे जो दिन के काम होते हैं ना उनको। तो मेहट जब वापस आया अपने और काम करके तो उसने ये देखा, तो वो ये देख के सरप्राइज हो गया कि जो खाना है वो अनटच्ड है, मतलब एलिफेंट ने उस खाने को छुआ तक नहीं। अनटच मतलब ना छूना। Why Gajraj aren't you hungry? अब जो, अ, मेहट था वो उससे पूछता है गजराज से कि गजराज तुमने क्यों नहीं खाया, क्या तुम्हें भूख नहीं है? ही आस्क्ड कंसर्न्ड, मतलब उसने बहुत चिंता करके उससे पूछा, वो बहुत ज्यादा उसके लिए परेशान था। The elephant did not react, तो एलिफेंट ने इस बात का कोई भी रिएक्ट नहीं किया, मतलब उसने कुछ भी ध्यान नहीं दिया इस बात पे। He may have slight indigestion, let me not force him to eat, thought the Mehhat. अब देखिए स्लाइट इनडाइजेशन का मतलब ये हो गया कि जो स्टमक है वो अपसेट है या फिर उसको थोड़ा सा उसका हाजमा ठीक नहीं है, ठीक है। तो मेहट ने ये सोचा कि हो सकता है कि एलिफेंट का हाजमा ठीक ना हो, अब मैं इसको खाना खाने के लिए फोर्स नहीं करता, ठीक है। The, that night too Gajraj did not touch his food not the next day. अब क्या हुआ कि रात में जब उसको कुछ खाने के लिए दिया गया तब भी उसने खाने को नहीं छुआ और अगले दिन जो उसको खाने के लिए दिया गया उसने उसको भी नहीं छुआ। Now the Mehhat was worried. तो बच्चों वरिड का मतलब परेशान होना, चिंता होना, ठीक है। अब मेहट को क्या हो गई, उसको चिंता होनी शुरू हो गई, उसको चिंता हुई। He ran, sorry, he ran his hand on Gajraj tummy and felt there was nothing wrong. अब क्या हुआ कि मेहट जो है उसको चिंता हो रही थी, तो टमी, तो बच्चों स्टमक को हम कहते हैं टमी, तो गजराज की जो टमी थी उस पे मेहट ने अपना हाथ फैलाया, ठीक है, हाथ को रखा और फिर उसने ये नोटिस करा कि क्या कोई चीज गलत तो नहीं है। और फिर जब उसने ये चीज नोटिस कर ली कि कुछ गलत नहीं है, सब ठीक है, Why was he not eating then? कि फिर वो सोचते हैं कि जब सब कुछ ठीक है, पेट में कुछ गड़बड़ नहीं है, तो फिर ये क्यों नहीं खा रहा। He sorry is he missing his friend that dog? The Mehad wondered. फिर उसको याद आता है, वो ये सोचता है मेहट कि कहीं उसको अपने दोस्त की तो याद नहीं आ रही, जो डॉग था, कहीं उसको उसकी तो याद नहीं आ रही। तो देखिए बच्चों, मिसिंग मतलब याद करना है, ठीक है। Meanwhile at the farmer's house the dog had also not touched his food ever since he was brought home. तो देखिए अब जो किसान था उसके भी घर में क्या हुआ था कि जो डॉग था जब से वो आया था तब से उसने भी कुछ भी नहीं खाया था, उसने किसी भी खाने की चीज को नहीं छुआ था। Are you missing your friend? Asked the farmer, remembering the happy look on Bunty's face while sitting on the elephant's back. अब देखिए जो फार्मर था ना, वो क्या करता है, वो बंटी से ये पूछता है कि क्या तुम्हें अपने दोस्त की याद आ रही है, क्या तुम उसको याद कर रहे हो। और फिर वो ये बात कैसे पूछता है बच्चों, देखिए जो फार्मर था ना उसको ये याद आता है कि बंटी जब एलिफेंट की पीठ पे बैठा हुआ था और बहुत ज्यादा खुश था, उसका चेहरा बहुत खुशी से लग रहा था उसको, तो उसको याद आया कि अरे ये एलिफेंट के ऊपर बैठ के इतना खुश था तो कहीं इसको एलिफेंट की याद तो नहीं आ रही। I can not see you go hungry, said the farmer, if you miss your friend so much go to him. अब फिर फार्मर से कहता है कि मैं तुम्हें भूखा नहीं देख सकता, अगर तुम्हें अपने दोस्त की बहुत याद आ रही है तो तुम उसके पास चले जाओ। The farmer remove the rope with which he had tied the dog. तो बच्चों रिमूव मतलब हटाना। अब किसान ने जिस रस्सी से बंटी को बांध रखा था उसने उस रस्सी को खोल दिया, उसको हटा दिया। The dog though weak sprang to his feet. तो बच्चों स्प्रैंग मतलब जंप करना, मतलब कूदना। अब क्या हुआ कि डॉग जो है वो कमजोर हो गया था, क्यों? क्योंकि उसने कुछ खाया नहीं था, लेकिन फिर भी वो अपने पैरों पे उछलता कूद कूदने लगा, ठीक है, उछल कूदने लगा। He licked the farmer's hand once and then ran. तो देखिए लिक करना मतलब चाटना। अब क्या हुआ कि बंटी ने जो किसान था उसके हाथ को चाटा और फिर वो भाग गया वहां से। He stopped only when he arrived at the stable. तो स्टॉप मतलब रु-, रुकना, और वो तब तक भागता चला गया जब तक उसको स्टेबल नहीं दिखाई दे गया, ठीक है। जब वो स्टेबल पहुंच गया तो वहां पे जाके वो रुक गया। The elephant picked up the dog with his trunk and gave him a joyous swing. अब एलिफेंट ने क्या करा था, एलिफेंट ने डॉग को अपनी जो ट्रंक थी ना उससे उठाया और उसको क्या दी, एक जॉयस स्विंग दी। तो बच्चों जॉयस मतलब हैप्पी, और स्विंग मैंने आपको बताया था मूव साइड टू साइड और बैक एंड फोर्थ मतलब। तो देखिए जैसे आपको पिक्चर में दिखाया गया है ना, कि ये एलिफेंट क्या कर रहा है, वो अपनी सूंड से, अपनी जो ट्रंक है उससे उसने बंटी को उठाया और फिर उसको वो झूला झुला रहे, ठीक है, इधर उधर साइड साइड टू साइड वो मूव कर रहा है। The Mahat was relieved. अब देखिए रिलीव्ड का मतलब थैंकफुल। अब मेहट जो है उसको थोड़ा आराम पहुंचा, उसको सुकून पहुंचा कि चलो अब जो एलिफेंट है वो खुश रहेगा। He quickly brought the food, both of you eat first he said. अब देखिए ब्राउट मतलब लाना, क्विकली मतलब जल्दी से। अब जल्दी से मेहट जो है वो दोनों के लिए खाना लाया और उसने बोला कि चलो अब तुम दोनों जल्दी से खा लो। By then the farmer who had followed the dog joined him. अब देखिए फॉलोड मतलब पीछा करना। अब जो किसान बंटी का पीछा कर रहा था वो क्या कर, जब वो पीछा कर रहा था तो पीछा करते करते वो मेहट के पास भी आ गया और एलिफेंट और बंटी के पास भी पहुंच गया। The two of them watched with satisfaction the two friends eating food. तो बच्चों सेटिस्फैक्शन मतलब हैप्पीनेस, मतलब खुशी से। अब मेहट और फार्मर जो था वो दोनों खुशी से बहुत सेटिस्फैक्शन के साथ ये देख रहे थे कि जो दोनों फ्रेंड्स हैं वो खाने को खा रहे हैं। It's not only Gajraj who has found a friend, said the Mahat hugging the farmer, I have also found one. अब देखिए जो मेहट है वो क्या कहता है कि सिर्फ गजराज को ही दोस्त नहीं मिला, मुझे भी एक दोस्त मिल गया है। और वो ये बात फार्मर से उसके गले लगते हुए, उसको हग करते हुए कहता है कि दोस्त खाली गजराज को ही नहीं मिला, मुझे भी एक दोस्त मिल गया है। तो बच्चों I hope आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।